साथियों, वैसे तो नीलगायें बहुत ही खूबसूरत व हमारे इकोसिस्टम के लिए महत्वपूर्ण वन्य प्राणी हैं, जिसकी बदौलत इनका हमारी धरती पर रहना बहुत ज़रूरी है। पर आए दिन इनकी वजह से मानवों को काफ़ी जान माल का नुकसान उठाना पड़ता है, जो वाकई में एक चिंता का विषय है। और यह सब हुआ है नीलगायों में तीव्र प्रजनन की क्षमता तथा कठिन से कठिन वातावरण में भी इनके अंदर जीने की अनुकूलता तथा इनके परभक्षियों का कम होना आदि ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से विगत 20 वर्षों में इन्होंने अपनी आबादी को लगभग 10 गुना बढ़ा लिया है। ऐसे में भोजन, आवास तथा सुरक्षा जैसे महत्वपूर्ण पारिस्थितिक कारणों की वजह से आए दिन मनुष्यों तथा नीलगायों का आमना सामना होता रहता है, जिसमें नीलगायें तो मरती ही हैं, साथ ही मनुष्यों को भी काफ़ी हानि उठानी पड़ती है। प्राकृतिक तौर पर देखा जाए तो वन्य प्राणियों की कमी तथा अधिकता दोनों ही रूप हमारे इकोसिस्टम के लिए हानिकारक हैं। वैसे तो ये बहुत ही शांतप्रिय और डरपोक किस्म के होते हैं, पर मनुष्यों के साथ अगर इनकी हिंसक घटनाओं की बात की जाए तो ये तीन रूपों में सबसे ज़्यादा खतरनाक होती हैं। पहला तब जब ये विशाल झुंड में हो और उसमें नर नीलगायों की संख्या ज़्यादा हो। दूसरा, तब ये ज़्यादा खतरनाक होते हैं जब ये लड़ाई लड़ रहे होते हैं। और तीसरा, ये सबसे ज़्यादा खतरनाक तब होते हैं जब ये सड़क पार कर रहे होते हैं। ऐसे में ज़रूरी है इन तीनों अवस्थाओं में इनसे थोड़ा दूरी बना के चला जाए और खेतों आदि में चर रहे नर नीलगायों के झुंड को दो या चार लोग मिल के भगाएँ तो ज़्यादा बेहतर होगा। साथ ही अगर दो नर नीलगाय आपस में लड़ रहे हों तो उस समय तो इनके पास कदापि न जाएँ और रोड पर चलते समय अपनी स्पीड को कंट्रोल में रखें।